हेलो दोस्तों, कैसे हो? मुझे आशा है कि आप ठीक होंगे। आगे खबरों को सुनने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि इंडिया वैप नंबर वन को सब्सक्राइब करें, सदस्य बने जिससे आपको खबर तुरंत पा सके। आज हम बात करेंगे प्रतिदिन चैट करने वाले ऐप बारे में। हम सभी अपने स्मार्टफोन्स में कई ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं। आप में से लोग टिकटॉक, यूसी ब्राउज़र और शारीर जैसी चाइनीज़ ऐप्स का इस्तेमाल भी करते होंगे। ये ऐप्स आपके निजी डेटा का एक्सेस मांगती हैं। क्या आप जानते हैं कि इन ऐप्स को एक्सेस देना कितना खतरनाक साबित हो सकता है? खास तौर से तब जब ये ऐप्स ऐसी जानकारियां मांगती हैं जिसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी फर्म एरका कंसल्टिंग ने इस मामले को लेकर एक रिसर्च की जिसमें बताया गया कि चीन की डिजिटल ऐप्स भारतीय यूजर्स से ज़रूरत से ज़्यादा निजी जानकारियां मांग रही हैं। विदेशी एजेंसियों को दिया जाता है डाटा। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि चीनी ऐप्स द्वारा मांगी जाने वाली जानकारियां विदेशी एजेंसियों को दी जाती हैं। ये ऐप्स ही इन जानकारियों को ट्रांसफ़र करती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इनमें Helo, SHAREit, TikTok, UC browser, Vigo video, Beauty Plus, Club Factory Everything, News Dog, UC News और मेट शामिल हैं। आपको बता दें कि ये सभी ऐप्स यूजर्स से माइक्रोफोन का भी एक्सेस मांगती हैं। साथ ही कैमरा का एक्सेस भी कई ऐप्स द्वारा मांगा जाता है। निजी डेटा के नजरिए से यह मामला काफ़ी संवेदनशील है। एरका कंसल्टिंग के को फाउंडर संदीप राव के मुताबिक दुनिया भर की करीब टॉप 50 और चीन की करीब 10 डिजिटल ऐप्स यूजर्स से 45 फ़ीसद ज़्यादा जानकारी मांगती हैं। बताया जा रहा है कि ये ऐप्स यूजर्स के निजी डेटा को सात विदेशी एजेंसियों को ट्रांसफ़र कर रही हैं। इनमें से उनहत्तर फ़ीसद डेटा अमेरिका को दिया जा रहा है। इसके अलावा बताया गया है कि टिकटॉक का डेटा चीनी टेलीकॉम कंपनियों को भेजा जा रहा है। वहीं विगो वीडियो, ब्यूटी प्लस और टेंसेंट को का डेटा मीटू के भेजा जा रहा है। इसके साथ ही यूसी ब्राउज़र अपना डेटा अपनी मदर कंपनी अलीबाबा को भेज रही है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा और भी इसी प्रकार वीडियो के लिए एक बार फिर आपको याद दिला दे, इस प्रकार की जानकारी या अन्य जानकारी के लिए इंडिया वैप नंबर वन को सब्सक्राइब करें, सदस्य बने जिससे आपको हमारी सारी सूचना।